ये कहानी है श्यामा और उसकी बेचारी माँ की। हमारे समाज में हमेशा से ही दो तरह के लोग देखने को मिलते हैं। एक वो लोग जो किसी को भी दर्द देने में ज़रा सा भी नहीं हिचकिचाते और दूसरे वो लोग जो किसी और के दर्द को भी अपना दर्द समझकर उसे अपना लेते हैं। अर्पित जी की नज़र जब सड़क के किनारे इस गाय और उसकी बछिया पर पड़ी तो वो बहुत बेचैन हो गए। गाय के शरीर पर बहुत सारे टिक्स थे और वो भूख प्यास के कारण एनीमिक भी हो चुकी थी। प्रिंस जी के द्वारा इसका ट्रीटमेंट भी करवाया गया, पर दो दिन बाद गाय चल बसी। बछिया बेचारी अपनी माँ के शव तक को नहीं छोड़ रही थी। बनारस से बाहर होने की वजह से मैं भी कुछ नहीं कर पा रही थी। पर प्रिंस जी से लगातार इस बारे में मेरी बात हो रही थी कि बछिया को ना ही किसी गौपालक को देना चाहिए और ना तो किसी गौशाला में भिजवाना चाहिए। अब समस्या ये थी कि ऐसे में बिना स्वार्थ के इसको पाले तो पाले कौन? पर सबसे बड़ा दयालु तो ईश्वर है। हम भूल जाते हैं कि एक चींटी को भी वही पालता है और हाथी को भी वही पालता है। भगवान भला करे अर्जुन तिवारी जी का, जिन्होंने श्यामा को अपने घर में, अपने आँगन में बिना किसी स्वार्थ के शरण दिया। ये एक श्यामा और उसकी माँ की कहानी नहीं है। सभी गायों के साथ ऐसा ही बर्ताव करते हैं गौपालक। गौपालक तो आप कहते हैं, हम उन्हें गौहत्यारे कहते हैं। ये जीवन भर गाय का दूध निचोड़ते हैं और अंतकाल में गाय को मरने के लिए सड़क पर छोड़ देते हैं। बछड़ा हो तो उसकी तस्करी निश्चित है, क्योंकि उसे सड़क पर छोड़ दिया जाता है, उसे पाला नहीं जाता है। और गनीमत से अगर बछिया हो गई तो उसे जीवन भर माँ बनने पर मजबूर कर दिया जाता है, ताकि माँ बनने के बाद उसके बछड़े या बछिया के हिस्से का दूध बांट के वो दूसरों को दे सके और अपना घर चला सके। अब बात ये आती है कि हमें क्या गौपालक बनना चाहिए या गौ प्रेमी बनना चाहिए। मेरे ख्याल से तो हम सबको जीव प्रेमी बनना चाहिए, चाहे गाय हो, चाहे चींटी हो, चाहे बंदर, बिल्ली, कुछ भी हो, हमें सभी जीवों से प्रेम करना चाहिए बिना किसी स्वार्थ के।